आप सबके बीच फिर से एक नए दवाई को लेकर आ गए, जिसका नाम है सेटीरिज, या फिर आप इसे सेट्रीजिन के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसे कंपोजिशन में सेट्रीजिन को मिलाया गया है। हम इस सेट्रीजिन के बारे में पूरा डिटेल से और अच्छे से आपको जानकारी देंगे और बताएंगे कि किस प्रकार के इन्फेक्शन में इसका यूज करना चाहिए, क्योंकि इन्फेक्शन बहुत प्रकार के होते हैं, जैसे गले का हो गया, मांसपेशी का हो गया, स्किन का हो गया, यानी बहुत सारे प्रकार के होते हैं। तो किस प्रकार का एलर्जी में इसका यूज करना चाहिए या फिर सर्दी खांसी के एलर्जी में इसका यूज करना चाहिए, तो इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल से आपको जानकारी देंगे, तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। सेट्रीजिन सिरप का यूज आप मुख्य रूप से एलर्जी इन्फेक्शन में किया जा सकता है। इसका उपयोग यदि आपके गले में खुजलाहट यानी खराश जैसा महसूस होता है, यानी कोई चीज़ निगलते हैं या फिर थूक फेंकते हैं तो आपको गला में खराश जैसा महसूस होता है, या फिर सूखा खांसी करते हैं तो गला में दर्द जैसा महसूस होता है, आप इस सिरप का यूज इस गले के इन्फेक्शन में भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ यदि आपको सर्दी हुआ है और जिसके कारण आपके नाक से पानी चल रहा है, आँख से पानी चल रहा है, लंबे समय तक चलता रहता है और जल्दी ठीक नहीं होता है, यानी आपको बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया, यानी ज़्यादा ही इन्फेक्शन आपके बॉडी में हो गया है, तो आप इस प्रकार के कंडीशन में भी आप इस सेट्रीजिन सिरप का यूज कर सकते हैं। यदि आपको राइनोटिस एलर्जी जैसा आपको समस्या है, राइनाटिस एलर्जी, उस कंडीशन में आप इसका यूज कर सकते हैं। आपको बताते हैं कि यह सिरप आपको बॉडी में किस प्रकार से काम करता है। तो यह आपके हिस्टामिन के मार्ग को ब्लॉक या रोकने का काम करता है, जिससे आपको जल्द ही इस बीमारी से राहत मिलता है। यह हिस्टामिन आपके शरीर में खुजली हो गया, सर्दी हो गया, खांसना हो गया, छींकना हो गया, या फिर अन्य प्रकार के एलर्जी की प्रतिक्रिया पैदा करने वाले यौगिक के लिए जिम्मेदार होता है। यानी कह सकते हैं कि ये सब जो इन्फेक्शन होता है इसको हिस्टामिन बढ़ा देता है, तो इस सिरप के द्वारा इस हिस्टामिन को आप कम कर सकते हैं। इस सिरप का यूज आप बच्चों के लिए भी किया जाता है और गर्भवती महिलाओं के लिए भी यह सुरक्षित और कारगर दवाई है। आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार के एलर्जी में इसे लेना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि किस प्रकार के एलर्जी में इसका यूज आप मुख्य रूप से नहीं कर सकते हैं। तो आपके स्किन से संबंधित एलर्जी हो गया, यानी आपके स्किन में चकत्ते हो गया, दरारे जैसा हो गया, बार बार खुजलाहट होता है और वह पूरे बॉडी में हो गया है, तो आप इस नॉर्मल दवाई का यूज नहीं कर सकते हैं। ये इस प्रकार के एलर्जी में या फिर चेस्ट यानी आपके रिस्पायरेटरी सिस्टम से संबंधित एलर्जी हो गया है, तो उसमें यह उतना कारगर और सफल इलाज इस बीमारी का नहीं है। तो आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार के एलर्जी में इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। अब इसके हम साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका साइड इफ़ेक्ट ना के बराबर है और आप इस दवाई का यूज़ डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही लें, क्योंकि इन्फेक्शन बहुत सारे होते हैं और लोग आम इन्फेक्शन में भी इसका यूज़ कर लेते हैं, तो आपको इस चीज़ से बचना चाहिए। इसका कॉमन रूप से कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन आपको सावधानी बरतनी होगी जिससे इसका कोई साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि आप धूल कण से बचें, बाहर किसी भी प्रकार के धुआँ हो गया, गाड़ी का धुआँ हो गया, सेंट परफ्यूम का धुआँ हो गया, इन सभी से बचें। तो वीडियो में दी गई जानकारी कैसा लगा अब कमेंट कर ज़रूर बताएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।